नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई कि केंद्रीय कर्मचारियों के लिए गुड न्यूज़, सैलरी में होने वाला है उनचास हजार चार सौ बीस रुपये तक का इजाफा, इकतालीस प्रतिशत मिलेगा महंगाई भत्ता। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि कर्मचारियों को इतनी बड़ी खुशखबरी कब और कैसे मिलेगी। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुंच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारी और पेंशनों के लिए गुड न्यूज है। महंगाई भत्ते में एक बार फिर इजाफा होने वाला है, लेकिन एक और मामले में केंद्रीय कर्मचारियों को अच्छी खबर मिलने जा रही है। पहली बात महंगाई भत्ते की करते हैं। ए आई सी पी I index एक सौ बत्तीस दशमलव पाँच पर पहुंच चुका है। ऐसे में केंद्रीय कर्मचारी के महंगाई भत्ते में तीन प्रतिशत का इजाफा तय माना जा रहा है। इसे कर्मचारियों की सैलरी में बीस हजार रुपये से ज़्यादा तक का इजाफा होगा, जिससे सीधा फायदा एक करोड़ से ज़्यादा कर्मचारी और पेंशनरों को मिलने जा रहा है। दोस्तों, अड़तीस प्रतिशत महंगाई भत्ता और महंगाई राहत के बाद केंद्र की मोदी सरकार नए साल यानी जनवरी 2023 के लिए एक बार फिर केंद्रीय कर्मचारी का महंगाई भत्ता तीन प्रतिशत तक बढ़ा सकती है। हालांकि यह बढ़ोतरी मार्च में होगी। ए आई सी पी I number 2022 तक के आंकड़ों के अनुसार महंगाई भत्ते में तीन प्रतिशत का इजाफा साफ नजर आ रहा है। अगर महंगाई भत्ता तीन प्रतिशत बढ़ा तो यह इकतालीस प्रतिशत पर पहुंच जाएगा। दोस्तों, अब बात है फिटमेंट फैक्टर की, जिसमें भी इजाफा होने की चर्चा है। अगर ऐसा हुआ तो सैलरी में बड़ा उछाल देखने को मिलेगा। सातवां वेतन आयोग के तहत फिटमेंट फैक्टर में इजाफे से केंद्रीय कर्मचारी की बेसिक सैलरी में आठ हज़ार आठ सौ साठ रुपये का इजाफा होगा। यह इजाफा डीए हाइक के बाद मिल सकता है। दोस्तों, फिलहाल फिटमेंट फैक्टर दो दशमलव पाँच सात गुना है। आने वाले दिनों में इसके तीन दशमलव छः आठ गुना होने की संभावना है। ऐसा होता है तो लेवल तीन पर बेसिक सैलरी अठारह हज़ार रुपये से बढ़कर छब्बीस हज़ार रुपये हो जाएगी। सीधे तौर पर कर्मचारियों की सैलरी में आठ हज़ार रुपये का इजाफा होगा। दोस्तों, साथ ही इसमें डीए के भुगतान में भी असर देखने को मिलेगा। दोस्तों, लेवल तीन पर केंद्रीय कर्मचारी की बेसिक सैलरी अठारह हज़ार रुपये है तो भत्तों को छोड़कर उनकी सैलरी अठारह हज़ार गुना में दो दशमलव पाँच सात छियालीस हज़ार दो सौ साठ रुपये। अगर फिटमेंट फैक्टर तीन दशमलव छः आठ गुना हो जाता है तो सैलरी छब्बीस हज़ार गुना में तीन दशमलव छः आठ पचानवे हज़ार छः सौ अस्सी रुपये पहुँच जाएगी। दोस्तों, कर्मचारियों को इसमें बम्पर फायदा मिलेगा। मतलब कुल मिलाकर कर्मचारियों को मौजूदा सैलरी के मुकाबले उनचास हज़ार चार सौ बीस रुपये का इजाफा होगा। और यह कैलकुलेशन न्यूनतम बेसिक सैलरी पर अधिकतम सैलरी वालों को और भी ज़्यादा फायदा होगा। दोस्तों, अब बात करते हैं कि क्या होता है फिटमेंट फैक्टर।
केंद्र सरकार के सभी कर्मचारियों की बेसिक वेतन तय करने में फिटमेंट फैक्टर का अहम रोल होता है। यह बेसिक सैलरी तय करने का फॉर्मूला होता है। सातवां वेतन आयोग के तहत फिटमेंट फैक्टर से ही कर्मचारी की सैलरी बढ़ाई जाती है। फिटमेंट फैक्टर 2016 में बढ़ा था। उस वक्त केंद्रीय कर्मचारी की बेसिक सैलरी छः हज़ार रुपये से बढ़कर सीधे अठारह हज़ार रुपये हो गई थी। केंद्रीय कर्मचारी की सैलरी तय करते वक्त भत्तों को छोड़कर यात्रा भत्ता, हाउस रेंट अलाउंस, कर्मचारी की बेसिक कंपोनेंट्स को फिटमेंट फैक्टर दो दशमलव पाँच सात से गुणा करके निकाला जाता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।